वल्कम बैक एव्रीवन टु व्लॉग बर्ड्स आज हम लोग वापस से आए हैं उसी जगह पे आम तोड़ने के लिए देखते हैं वैसे पट सच बताओं अभी हम लोग तक्री बन एक किलोमीटर के आसपास अंदर आये होंगे या उससे ज्यादा ही आम पेड़ तो बहुत सा के साइड में है और देखे दोनों तरफ कोई भी घरूर नहीं है मतलब यह सारवजनी कवाला पेड़ है तो इसमें से हम लोग एकाद आम तोड़ रहे हैं तोड़के उदर रखते जाओ तीन मैंगो इन्होंने तोड़ा अभी तक एक्चुली मैं पता है गर्मी के टाइम प तो वह बहुत ज्यादा है और हम लोग तो एक ज्यागा से गन्ना जूस पीते थे हमेशा से वहीं पीते हैं बहुत अच्छा वह देते थे लेकिन अभी गर्मी के टाइम पर साइद लोगों ने बुला होगा कि हमें ठंडा चाहिए करके तो वह क्या कि बहुत सारा बर्फ मि यहां पर ठीक ठाक है और हमारा भी थोड़े से काम चल जाएगा क्योंकि हमें तो पर सरबत पिना है या ज्यादा से यादा चट्नी बनाएंगे हां रहा हूं और अभी क्या है ना कि मार्केट में नया नया आम आया है तो हमने आज ही को पूछा था कितना प्राइस था 50 मज़ा है ना वो खरीद के खाने में नहीं है पकड़ तो सकते हैं हाँ यह हला कि काफी छोटा छोटा है मैं रख के आता हूं इसके खीर से बचके रहना होता है वरना क्या है कि मुझ में थोड़ा सा भी अगर लगा ना तो घाव हो जाएगा एकदम से चलिए चार हमने इध तो आज हाट करना था तो हाट के दिन क्या है ना कि स्कुटी लेके निकलते है तो बहुत इजी पड़ता है कि सामान रखनें बहुत आसानी होता है ना बट लॉंग टूर के लिए तो नहीं इसकुटी बिल्कुल भी सही नहीं रहता है क्या इसमें भी है देखिए उस वाले पेड से हमने तोड़ा और अभी बूल रही है कि इधर भी है यह वैसे काफी गहना है और अंदर में इसको तोड़ना बहुत मुस्किल हां डंडा चाहिए और दुनिया वर का ताम जाब चाहिए होगा इसको तो नहीं हम लोग तोड़ सकते हैं लेकिन यह वाला जो आम देखे यहां पे हमारा दो फाइदा हुआ एक तो क्या है ना कि यह वाला जो जगह यह मुझे बहुत पसंद है परस्नली क्योंकि पूरा सांत है और ज्यादा भीड़भाड नहीं है तो हमेसा एक मतलब सांती बना वा रहता है ने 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 बिलकुल ने बिलकुल ने जहां डाली युली टूटा ना फिर पूरा गीर होगी यह जगह सांती पूर्ण है लेकिन हॉस्पिटल बहुत दूर है यहां से अरे मत कर मत कर मत कर पता है जब से मेरे डैडी ने सरीर छोड़ा ना इसके बाद से इस व्लॉगिंग को भी लेके बहुतों ने बहुत सारे कम किये मतला आप वीवर्स ने नहीं ऐसे ऐसे लोगों ने जो हमारे करीबी थे सिर्फ नाम के लिए ही तो उन लोगों ने क्या क्या ना कि बड़े सारे कमेंट्स कीये कि अरे देखो मतलब इसके फादर नहीं है लेकिन इसके बाद भी इसको सर्म नहीं है यह व्लॉग कर रहा यह कर रहा है वो कर रहा है अब सोची अगर उस वक्त पर मैं रुख जाता तो क्या होता नुक्सान किसका होता क्योंकि मेरे परिवार को मुझे चलाना है है ना अब मेरे कंदे पर और इस तरीके के जो सिर्फ नाम के मतलब हमारे हैं अपने और सिर्फ मतलब भॉंकते ही रहते हैं जब देखिए तब भॉंकेंगे कुछ भी अगर बढ़िया कर लू तो भॉंकेंगे और हां चुप चाप अगर घर पे एकडम हाथ पैर समेट के बैठा वा आप अब अवरना फिर थीक नहीं है तो बेटर क्या है कि मैं ठीक ना रहा हूँ ताकि मैं और मेरा जो फैमली है मतलब कि मैं फिर मम्मी डैडी जिनका कि अभी सरीर नहीं है और मेरी बेटू हम सब बहुत खुशी से रहेंगे फिर और एक चीज आपको बताना चाहता हूं क कि लाइफ में चाहे कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, no matter what, but आपका जो पैसन है, वो आपको नहीं छोड़ना है, किसी भी हालत में छोड़ना है, क्योंकि देखिए, लोग भॉंकते रहेंगे, आजकल कुटे ज्यादा वफादार होते हैं, ठीक है, उनमें समझदारी ज् इनको मैंने देखा है, हाला कि मैं ऐसे लोगों से दूर रहता हूँ, बट भॉंकते रहते हैं, तो कई बारी इधर उधर से जो बाकी के लोग हैं, उनके थुरू से मुझे जानने को मिलता है, कि अच्छा इनोंने ऐसा बुला वैसा बुला, फर्क मुझे कुछ भी नहीं प अब टू डेट रहते हैं, एक दम एक व्लोग नीनिस करते हैं वो लोग, मुझे पता है यहीं, इसलिए मैं बोल रहा हूँ, ताकि वो लोग देखें, जल भूनके और ज्यादा खाख हो जाएं, और खाख हो जाएं, तो वो क्या करते हैं, फिर इधर उधर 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 उध लगते हैं, इधर उधर भेजने भी लगते हैं, तो फिर मदा आने लगता है, बहुत बड़ी आ रहता है फिर, तो अरे वाँ, तीन-तीन बाइक सवार गए और उन लोगों ने लोग करते हो मुझे देखा तो बड़े खुस होके हाथ होती लाके गए, बड़ा अच्छा लिया है, मतलब बैग में भी हमने भरा है, और बाकी का वो उठा भी रही है, बाप, रे बाप, मैं भी हेल्प करता हूँ कुछ दू को, तुमारे अकेले का नहीं है, बस का, बाकी दोने तोड़ा बहुत सारा है, मतलब इतना से आचार बन जाएगा, जैसा लग रहा है, मैं फटाफट सिर्फ बैग में रख रहा हूँ, जाओ, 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 बैग में रखो, पर दूबारा आएंगे और ले पर घरी, हाँ क्योंकि दूबारा तब तक तो रहेगा निए, एक्चली हमने बहुत छोटे-छोटे में देखा था ये हम, मतलब जब यह बहुत छ झायबूड़ा तो मूपक ही नहीं मिला है क्याकिन से यह ěसे हमने देखा कि ना थे हएं ludzie अच्छा है आचार का नाम लिए अब इनको आचार षी बना लें तो सच बात है सेतने से तो होगा नहीं अब यह और तोड़ रही है बस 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 यार मैंगो हमने बहुत सारा लेकिन अज मन भर गया और यहां तक आने का जो मोटिव था वह भी पूरा हो गया हमारा वैसे अब धीरे धीर ना धूप भी बहुत ज्यादा लग रहा है गर्मी बढ़ रहा है अभी 10 बच के 20 मिनट में ही धूप इतना जबरदस है ना कि मैं क्या बता हूँ आपको अलब हालत खराब हो जाएगा इसी धूप में इस ताइम पे मैं तो यही चीज़ बोलूँगा कि अभी तो खैर हम लोग आम तोड़ने के लिए हैं इसलिए इस टाइम पे निकले हैं वरना निकला भी नहीं पार हूँ इतना सारा है यह घिराती ही जा रही है पूरा बैग हमारा भर गया है आम से ही आ है कुछ नहीं अरे लगा इधर मुझे यहां तुमने जो ताटा लगाया है अब बहुत ही लेकिन ज्यादा है यह देखिए यहां पे भी भरा हुआ है और डिक्की के अंदर भी पुरा भरा हुआ है और वो गई है और ज्यादा मैंगो लेने के लिए और हमें देखके ना तीन लोग और भी मोटिवेट हो गये हैं वो लोग भी तोड़ना स्टार्ट कर दिये हैं मना पहले कोई नहीं तोड़ रहा था क्या मिला ठीक है एक मिनट य यह तो यह देखिये हैं मैं लोग इसमें ठीक आगे अच्छा उधर भी अभी फाइनली हम लोग घर आ गये हैं वहाँ पे आम उठाने में हम लोग इतना ज्यादा वैस्त हो गया और हमने तो तीन चार लोगों को मोटिवेट भी किया आम उठाने के लिए मतलब वो लोग प देखिये यह आम जो हमने लिया यह कितना होगा कीलो हिसाब से अगर देखा जाएगा है अच्छा वह वजन करने वाला नहीं हा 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 हो जाएगा लेकिन प्शक्यों जैसा रभार एक ने बड़ा बड़ा साइध का होता ना तो दोस खीलों को यह वाला ना इसको बंद कर यह यह मानेंगी नहीं यह वजन करके रहेंगी अरे तुमने ऐसे ही बोल दिया काफी नहीं क्या वजन भी करना है मैं तब तक आपको वक्त दिखा देता हूं यह देखिए 1145 होने वाला है इनको देखिए यह मानेंगी नहीं यह वजन करके ही रहेंगी लेकिन इसमें पता है वज तो इन्हों ने अब फाइनली तयार कर दिया है वेइंग मसीन को यह जीरो जीरो पे है यह बाँ एकदम तराजू के जैसा इसको इन्हों बैठा दिया है एक दफा और इसको यह करना पड़ेगा अफ करके अन कर दो ठीक हो जाएगा अफन वाला है ना अचा ओफन वाला नहीं है तो डायरेक्ट हमें बूली गया तो एक बैटरी निकालो फिर रखो वो कुछ टाइम के लिए अन रहेगा फिर जब तक वजन अगर नहीं चड़ा तो आपनेटिकली आफ हो जाएगा अब 0-0 पर है केजी में देखिया दो आम ने रखा एक्चली यह सिर्फ वजन के लिए है ना मतलब ऐसे के लिए नहीं इधर एक पैर और उधर एक पैर तो यह नापता है इसलिए तो मैं बोल रहा था लेकिन हाला की पूरा रखोगी तो एक एस्टिमेट निकलेगा पूरा पूरा तो नहीं ही बता पाएगा यह देखिया पीजर देखिया अचा मेरा वजन पहले से जादा बढ़ गए है अचा मैं आप क्या बोलता हूं कि उसको रख दो हाँ अब रख दो यह वाला वे यह वाला वे एसा अब बंगाए हूं क्यों ह क्या है ना कि मैंने थरकारी बेचने का सोचा नहीं था तो इसलिए फिल्हाल इस व्लॉग में बस इतना ही बहुत ही जल्द मिलते हैं एक दूसरे वाले वीडियो में तब तक के लिए आप देखते हैं यह व्लॉग बर्ड्स और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्स्